इस ज्ञान में तो कुछ भी महनत नहीं चुप हो जाओ कोई उलट सुलट बोलता है तो एक कान से सुनो दूसरे कान से निकाल दो मनसा वाचा अथवा कर्मिंद्रियों से तुमको कोई भी किसी का विरोध नहीं करना है ऐसे नहीं कि तुम जूठ का विरोध करेंगे होँ अल्ला मचावेंगे दमचक्कर मचावेंगे कोट का चेहरी में जावेंगे तो जूठ खत्म हो जावेगा नहीं तुम चुप रहेंगे तो भी जूटी की दुनिया खलास हो जावेगे इतना चुप रहना है जो आवाज से भी परे हो जाओ बाप कहते हैं माम एकम याद करो मुझे एक को याद करने के लिए कोई आवाज की जरूरत नहीं